दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको बताना चाहते हैं कि बालों को घना लंबा काला और मोटा और मजबूत किस तरह बनाए रख सकते हैं और वो भी घरे में जो इस्तेमाल की जाने वाली चीज हैं जो हमारे किचन में अवेलेबल होती हैं उनको इस्तेमाल करके बिलकुल नैचुरल तरीके से कैसे हम अपने बालों की देखरे कर सकते हैं अपने बालों को तूटने से जड़ने से और सफेद होने से बचा सकते हैं द बालों की केर इस नुस्के से कर सकें दोस्तो तो अपने बालों को एक खुबसूरत लुक और खुबसूरत बनाने के लिए मजबूत बनाने के लिए ताकि आपके बाल टूटे ना और गिरे ना उसको बनाने के लिए आपको बताते हैं ये कैसा नुस्का बनाना है और कैसे इस निम्लति और वाइट वाली प्याज मिलती है तो आप वाइट आले लेना उन्याल प्याज के लिए we Just takes 9 confirm आप के वाइट इस भू relatively अच्छी लिए हैं दोस्तों इसके लिए जोस्ताक का यह हम चाहिए अर करें इसके लिए जैतुन का केल circulating और एक चम्मत सहथ हनी किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं आप एक चम्मत सहथ इसमिला लें और टेन तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स करके बालों की जड़ों में हलके हाथ से मालिस करनी है और उसको मालिस करने के 1 घंटे तक आप छोड़ दें और इसके बाद किसी भी हरबल या किसी भी अच्छे सैंपु से धो लें उसमें ज्यादा सैंपु में ज्यादा कैमिकल नहीं होना चाहिए नहीं तो बालों को वो भी नुक्सान करेगा दोस्तो साथ दिन के इस्तिमाल से आपके बालों का गिरना जढ़ना तूटना ये सब बंद हो जाएगा और आपके बाल हो जाएगे बहुत मजबूत शाइनी और बलैक और घने हो जाएगे दोस्तो आप इस नस्खे को जरूत के अनुसार जरूत के एजाब से पंदरे दिन तक भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसमें कोई साइड आफेक्ट नहीं है आप एक या दू बार भी कर लेंगे तो आपके बाल हमेशा इसी तरहे चमकते रहेंगे और रेसम की तरह मुलाइम हो जाएंगे दोस्तो हमारे इस नुस्के को इस्तिमाल करें और कॉमेंट के जरी अपना फीड़बेक जरूर दें दोस्तो हमारे यह वीडियो यह आपको अच्छा लगा हो तो सबस्क्राइब जरूर करें हमारे इस चैनल को और अपने दोस्तों के साथ और रिलेटिवस के साथ हमारे इस वीडियो को शेयर करें उपाई हमारे और फायदे आप सब के इसी ख्याल के साथ अब दीजी इजाज़त जल्दी फिराजी रोंगे कुछ नए मर्ज और उनके आजान से उपाईों के साथ तब तक आप भजते रहें मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें